आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
कोरोना का काला साया सफेद संगमरमरी इमारत ताजमहल पर ऐसा पड़ा कि सन्नाटा छा गया। लंबे समय तक लोग ताज के दर्शन के लिए तरसते हैं, लेकिन अब ताजमहल को खोलने की कसरत शुरू कर दी गई है, जिससे लोग ताजमहल के दर्शन कर सकें। फिलहाल ताज व्यू पॉइंट को खोला गया है।
दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारतों में से एक आगरा का ताजमहल। हर रोज ताजमहल का दीदार करने के लिए दुनिया भर से हजारों की तादाद में देसी विदेशी पर्यटक आया करते थे, लेकिन समूची दुनिया पर कोरोना का ऐसा काला साया छाया कि आगरा की सफ़ेद संगमरमर की इमारत ताजमहल भी सन्नाटे में आ गई। कभी शायद ताजमहल ने भी नहीं सोचा होगा कि उसे ये दिन देखने को मिलेगा कि जब दुनिया भर से देखने के लिए आने वाले लोग उसे ही नहीं दिखाई देंगे।
दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत ताजमहल कोरोना के संकट के चलते पर्यटकों के लिए 17 मार्च से बंद है, पर अब ताजमहल के दर्शन की हसरत रखने वाले पर्यटक ताज का अवलोकन कर सकेंगे। ताजमहल के दर्शन को छूट मिल गई है, लेकिन अभी ताजमहल के अंदर जाकर दर्शन नहीं हो पाएंगे। केवल ताज व्यू पॉइंट से ही ताजमहल के दर्शन हो सकेंगे। ताजमहल के साय में बने ताज व्यू पॉइंट को पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। आगरा विकास प्राधिकरण ने ताज व्यू पॉइंट को पर्यटकों के लिए खोल दिया है।
और ताज व्यू पॉइंट कल खोला गया है।
जी जी।
अभी लोग कम आ रहे हैं। अभी
कितनी संख्या में पर्यटक जो है
अभी अभी तो दस पाँच पीस है,
आ रहे हैं? कितनी शुल्क रखी गई है जो है?
पचास रुपये भारतीय और दो सौ रुपये विदेशी है।
जी जी। जी। जी जी जी।
ये बारह बजे सात बजे तक उसकी ओपनिंग है।
फिलहाल अभी जी जी जी। तो बाहर से लोग यहाँ पर आ रहे हैं, ताजमहल को नहीं देख पा रहे हैं, मगर यहाँ से जो अपने
ठीक है। वो कोरोना की कोरोना की महामारी की वजह से मतलब ताज नहीं खुला हुआ है, इसलिए ये बैक साइड में ताज पॉइंट खोल दिया गया है।
हम्म, यहीं से देख करके।
पर्यटक ताजमहल के दर्शन ताज व्यू पॉइंट से करने पहुंच रहे हैं, लेकिन फिलहाल इक्का दुक्का लोग ही नजर आए। ताजमहल के दर्शन कर अपनी इच्छा को पूरा किया, सेल्फी ली गई, फोटो भी खिंचवाई गई। सेल्फी के माध्यम से कोरोना संकट काल में ताजमहल की यादों को संजो कर रखा जाएगा।
तो मैं एक्चुअली ताजमहल देखने आया था, तो उधर से बंद था। एक कोई बंदा मिला था तो उसने कहा कि भैया उधर पीछे की तरफ से जाके आप इधर ताज व्यू पॉइंट से देख सकते हैं।
जी जी जी।
तो वो तो पैसे वैसे मांग रहा था, हमने गूगल मैप्स पे देख के हम इधर आ गए अपना, और यहाँ से ताजमहल का लुत्फ उठा रहे हैं देख नज़ारे का।
जी जी जी। कैसा लगा आपको?
अभी तो देखेंगे, देखते हैं थोड़ा, काफ़ी सुंदर, मतलब पहली बार मैं देख रहा हूँ ज़िंदगी में।
जी जी। जी।
हमेशा से मतलब इच्छा थी एक बार आके देखने की।
ताजमहल देखने के लिए आए थे, हमने सोचा मगर घूम के आएंगे वहाँ पर, तो फिलहाल यहाँ पे अंदर जाने नहीं दे रहा, बस बाहर से यानी कि एंजॉय कर सकते हो, देख सकते हो।
हम्म, हम्म, हम्म। कोरोना वायरस चल रहा है ऐसे में।
कोरोना वायरस तो यानी कि देखो ये तो खत्म होना चाहिए, आदमी पब्लिक को भी यानी कि देखने का यानी कि मौका मिलना चाहिए।
हम्म, हम्म, आगे खड़े हो।
ताजमहल घूमना अच्छा सा यानी कि हर जगह देखनी, ताजमहल भी देखना आना चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
ताज व्यू पॉइंट से ताजमहल का दर्शन करने आ रहे पर्यटकों की थर्मल स्क्रीनिंग भी की जा रही है।
ताजमहल को देखने की चाहत हर किसी की रहती है, दुनिया भर से लोग आते हैं, लेकिन ताजमहल कोरोना के चलते बंद था। लंबे समय से ताजमहल बंद रहा। ये पहला मौका था जब ताजमहल इतने लंबे समय के लिए, महीनों के लिए बंद रहा। धीरे-धीरे कसरत शुरू कर दी गई है जिससे लोग ताजमहल का दीदार कर सकें। ताजमहल व्यू पॉइंट को खोल दिया गया है जिससे लोग ताजमहल का दीदार कर सकें। अपने साथी अगले दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.